का दोस्तों नमस्कार सो हनिवल डिसी वऩिरो निरो का जो कंट्रोलर है, इसके कई सारे पार्ट में सारे वीडियो बनाए है? ब्षाइप्सक्राइब है। इस वीडियो में आपको हमको समझाते हैं कि इसके जो इक मतलब होता है इसलिव कर सकते हैं तो उसके बारे में बताएंगे ताकि आपको जब स्लम्पब सलूशन कर सकें करें करम दो इसमें तो तीन वहां जो था ये अ jullie होता है और है और कुछ एक हिरा रेंश से रिलेटेड़ होता नहीं होता तो उस किसमेंगे आता है और तीसरा राता है वह वारें खुद स्रेटर रिप्लेस करना होब तो ये बहुत रियर के regional कारा है बागी जो डाक के अए वह ज्यादत नहीं होँ उक्षाइटर इसमें जो है जो है जैन्सर के जो है सेंसर वन सेंसर तू अगर आप अगर आपको कुछ दिखाते हैं उनके क्या क्या सुलूसर न होता वह भी मैं आगे बताते हैं तो देखें यहां पर एरर के कुछ कोड़ आपको देख पा रहे होंगे यहां पर दिखें इस टाइप से हमको कंट्रोल में दिखता है यहां पर आई एन आई मतलब होता है मतलब होता है step one less error यानि input वे में अंक मतलब है जो अजोड़ां टर्म करें या तो उससेmirror में क्या हो सकता है यह जो वायर आप उल्टा कनेक्ट कि रहेंगे तो उसका भी यहां पर error आ सकता है या फिर कोई wire अगर सही से connect नहीं है लूज है तो उसका भी error आ सकता है तो इस case में क्या करना रहता है कि आपको sensor को wiring चेक करना रहता है आगे हम बताते हैं कैसे हम इसमें दिखाएंगे किस तरीके से error इसमें आ रहा है तो उसको कैसे सब्सक्राइब करते हैं दुसरा सी यहां पर दुसरा जो देख सकते हैं ADCF आप यहां पर देख सकते हैं इसका मतलब होता ADCF से होता है कि analog to digital conversion तो ADCF अगर आता है तो यह बहुत rare case में आता है जरली आता नहीं है तो यह system का कुछ अपना error होता है जैसे इसमें अगर रहता है अगर हो सई से नहीं क्याम कर रहा है तो उस case में इस तरह के का error आता है उसके बाद यहां पर लिखा हुआ है CJCE यानि कि cold junction compensation फेलर यानि कि अगर आप यहां पर थर्मो कपल यूज़ कर रहा है तो cold junction का compensation हम इसमें से सेटिंग में करते हैं तो अगर फेल होता है तो उस case में भी इस टाइप के error आता है CJCE तो यह जो है यह भी जो दो टाइप के जो अगर आप दो इंपूट यूज़ कर रहा है तो दूसरा इंपूट में अगर आता है तो इस टाइप से अगर आता है यह त्रिपल यू आई फिर यहां पर डाउन करके अगर आता है इस टाइप के अगर आते हैं 12 करके यह मतलब इसका है कि जो हम रेंज इसमें सेट किया है तो जो भी हम लोवर और अपर का जो रेंज सेट किया है तो उस रेंज से आउट अफ लिमिट अगर हमारा मुझे में प्रोसेस बेलु अगर आएगा यहां पर मिजर कर रहेगा तो उस केस में यहां पर इस तरीके का एरर आ जाएगा अगर माले सेंसर वान है यानिकी इनफुट वन में अगर प्रोसेस बैलु जो है सेट रेंज से ज्यादा या फिर कम आ जाता है अगर ज्यादा आएगा जिसमान लीजिए अपने सेट कर दिया कि 100 से लेके 200 डिगरी के बी जाना है कि प्रोसेस बेरियेबल जो है वह से ज्यादा आ रहा है तो या तो आपका जो यूड्य से'T हुआ होगा वह कम है सबस्राव हो चुका या जर्यम pin से नहीं वह संदियां कुन हो फिराल करना का रहता है एक यह नहीं पता है यह था K य वह सकते हैं त्वार हगे छ नहीं को इंसरी टेस्ट आईंद यह लीखेगा अगर और फिर लिखेगा ऑगर दूसरे वाले मेरे प्रुप लिखेगा सेंशर में क्या हो सकता है संसर का यह होगा कि जैसे हमारे तीनों वायर हमें प्रापर कनेक्ट होना चाहिए आप उस टाइब के रहा रहा तो चलिए अभी हमने यहां पर देखे परापर कनेक्ट किया हुआ हम इसमें एक वायर को ओपन करेंगे तो आपको यहां पर दिखाते हैं कि कौन से रहा रहाता है तो उसको फिर से सही करना कैसे करना होता है माल लेजी हमारे पास यहां टीडी का कि आयए यहां पर देख सकते हैं यहां पर आई एन वणए करके आ रहा है यह सब्सक्राइब है यह अनलाग इंपुट का अर। तो आई एन वानी का मतलब कि इंपुट वन एरार यहां अब देख सकते हैं इनफेर्रों में यहां पर उपेन किया हुआ है तो इसी तरीके से अगर आपको to तो brother why यआ फिर वायर से नहीं पोजितीज नीगेटिव य predictive कनेक्ट हो गया तो यह चीज है आपको चेक कर लेना है फिर इसको जैसे आप करेंगे तो यह two last हो जाएगा आप जैसे हाँ और i कर रहा है तो इसको आई याई फूरे e रहा है तो इसको उखर सही करना है तो ममें यह को सीरा करते हैं अपने इसमें से हट जाता है यहां पर हमने आपने कर लिए तो से यहां है यहां से अल्रम हट चुका है यानि की एरर भी हट चुका होगा तो यहां पे देख सकते हैं फ्रोसेस बेरिएबल फ्रोसेस बैलू जो है वहाँ पे सोग कर रहा है तो यह इंपूट एरर हो गया इंपूट रिलेटर जो आथा अब जो दूसरा जो जैनरली ज्यादतर तर जो आता है वह आता है अपर लिमिट यानि रेंज रिलेटड अभी रिलेटेट क्या आएगा वह हम आपको दिखाते हैं सबसे पहले देखें यहां पर जो सेट पॉइंट हमने अर्टालिस गया हुआ है प्रोसेस बरियेबल जो ट्वंटी सीग्ट तो हमें रेंज करना की है और इसका मतलब कोई हैं क्या करते हैं कि तुछ चैंज करते हैं फिर कैसे हम क्या करते हैं कि रोटकी को कॉन करते हैं कि जीरो से हम कर देता है तो इसमें अपने चेंड होगा चैंड करके दिखाते हैं तो इसका जो set point होता है is set change करने के लिए हमें जाना रहता है configuration क confuse वार्था चैन्व बटन और shift की को 5 सेकंड दबाना रहता है एक से कि तो यह konfiguration 2 में आएंगे यहां पे का सेलेक्षन करना होता चर्णा होता है उसके के बाद यह अनलाग का लोरोख लिमीट हैं यहां पर बहुत डीपी के बाद लोघ् diy लवे सीड़्पाइंट लीमीन जो 0 है ज़ीर्वा है तो या भी से ऊपर दिखा रहा चैसेonst cog कोई और नहीं है अभी क्या करता है मान लीजिए हम यहां पर जीरो है तो तुरंत यहां पर यहां पर किया हुआ है कि जीरो से उपर ही नापेगा और जो अपर इसकेल है यहां पर इसकल दिया हुआ जाए सजब घ्या चार सो शाओ के बीच में मिजरमेंट कर सकता है ज्यादा होगा तो भी यह जाएगा और जीरो से कम होगा तो भी अरे खर्ने थे हैं詢लिक जैसे ही करेंगे तो जो प्रोसेस बरियेवल हो आउट आफ रेंज हो जाएगा क्योंकि लोवर शेट पॉइंट हमने सव ही रखा है यानि कि यह कंट्रोलर है मिनमूम सव डिग्री के ऊपर ही ना मिजर्मेंट करेगा सव डिग्री के नीचे मिजर्मेंट नहीं करेगा उस कंडिशन में एरर ज आफ यह जो एरर है इसका है यहां पर इं एक यहां पर लिख सेखते हैं, कि यहां पर प्रोसेस बरियेबल अंडर ल thinkers तो इस पर आपको क्या करना रहता है एक सेंसर बाईरिंग इंब इंपूड कोड करना है कि यह सेंसर का वायरिंग वह आपको क्या चक करना है उसके बाद इसका input का जो है code चेक करना है इनपूट का code का मतलब कि ऐसा तो नहीं है कि जैसे कि हम अलग अलग sensor के लिए अलग अलग code set कर देते हैं और हर code का अलग range रहता है जैसे हम के अगर थर्म कपल के टाइप के लिए अलग range रहता है 0-400 रहता है दूसरे टाइप को sensor होता है उसका माइनस से कुछ और range रहता है तो यह तो आपको सबसे पहले इसका sensor चेक कर लेना कि sensor सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है उसके आलग आपको range जाकर चेक करना होता है रहा है यानि प्रोसेस पर यह बन 26 दिखा रहा है यहां पर जो जो किया है रेंज 26 कोमीरेमेंट करेगा दरफाइख camera जरेट करेंगा हम यहां पेशी है नेगा तो दो 123 जरेट हो जाएगा तो अभी क्या करना है कि हमsinात करना थे करने के लिए हम में फिर से उसी जाएंगे configuration 2 में तो यह जो अलार्म है अपने आप यह रिडियूस हो जाएगा तो फिर से जाएंगे लोवर सेट पॉंट लिमिट में लोवर सेट पॉंट लिमिट में क्या करेंगे सव को फिर से हम जैसे ही जीरो करेंगे तो वो जो क्योंकि यह जो रेंज के अंडर में आ जाएगा लोवर सेट पॉंट लिमिट है उससे ज्यादा आ जाएगा और अपर वाले से कम हो लाएंगा यानि कि इसका मिजरिंग रेंज के अंडर में रहेगा तो अब उसके बाद माल यहां पर चेक कर लेना होता है चलिए अभी हमने यहां पर दिया है और अपर इसके लाइडी 400 है तो फिर से चलते हैं मैं इस्क्रीन पर अभी एरर जो हट गया होगा तो देख सकते हैं अभी यह मैं इस्क्रीन पर जैसे आए यहां पर अभी भी एरर आहीं रहा है तो अभी फिर से चलते हैं रेंज सेट अप में कि वहां पर रेंज जो हो रहा हुआ कि नहीं हुआ अब यहां पर हंडेड है हमने इसको वहां पर सेट नहीं किया था तो हम इसको जीरो कर देते हैं कि अभी जैसे जीरो करेंगे तब हमारे घाट जाएगा यहां पर यहां पड़िपट या औज खाती यह पार दिखाय रहा है तो इस तरीके से आप अगर एर्र जो आता है उस एर्र को आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उसका साल्ब कर सकते हैं सलूशन उसका निकाल सकते हैं कि क्या प्रावलम हो सकता है तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक किजिए अग झाल झाल